आप देख रहे हैं किनवट वाइरल न्यूज किनवट वाइरल न्यूज नेटवर्क में आप सभी का स्वागत है और आप देखते रहे हैं किनवट वाइरल न्यूज किनवट के हमबाल कॉलेनी से आपको बड़ी खबर दे रहा हूं दोस्तो और ये देख सकते हैं आप किनवट के हमाल कॉलेनी में 25 एपरिल के दोपेर के टाइम दो से डाही बज़े के टाइम अचानक तुफान आने के वज़े से काफी घरों को नुकसान हुआ है जो टीन के घर होते है उनके टीन बहुत से उड़ गया है दोस्तों और जो कमपाउंड वाल के टीन होते है वो गिर गया है और देखिए यहाँ पर पानी भी बरसने के होज़े से साइकल अगेरा फसर ही है और कीचर बहुत जादा हो जाता है थोड़ी भी बारिशा ही तो और कई लोगों के कमपाउंड वाल तूट गया है किसके कमपाउंड वाल के टीन उड़ गया है किसके कमपाउंड वाल तूटकर बिखर गया है और कमपाउंड वाल को जो टीनों के दर्वाजे भी होते है वो दर्वाजे दो तीन घरों के उड गया है अभी तक कई टीन लोगों को मिले नहीं है और कुछ टीन मिले है तो वह टीन भी आईसी हालत में नहीं है जैसे आप लगा सके बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है और दो तीन हमाल कॉलेनी में दो पूल होते हैं चार्जिंग पूल लाइट जो बड़े पूल होते हैं चार्जिंग के लाइट के पूल वह गिर गए है और बहुत ज्यादा नुकसान हुआ है और देख सकते हैं यहां पर लोगों के जो घरों के टीन वगेर आउड़ने के वज़े से लोग बहुत ज्यादा दुखी दिखाए दे रहे हैं और यह किनोट के हमबल कॉलेंज से उपर घरों के कंपॉंड वाल टूटकर गिर गए है और सिर्फ हमबल कॉलेंज की बात बता रहा हूं मैं देखिए यह इस घर के टीन उड़ गए थे और यह बहुत से घरों की यही बात है यही खबर है क्यूंकि बहुत से घर जो होते हैं टीनों के घर हमबल कॉलेंज में तो टीनों के घरों को बहुत ज़्यादा नुक्सान हुआ है अचानक दुपकले में तूफान आने के वज़े से बारिश भी बहुत ज़्यादा थी तो यह बहुत खतरना का और इस तरीके का तूफान अचानक आने से बहुत ज़्यादा घरों को नुक्सान हुआ है और यह जगा किनवट के बहुत से इलाकों में बहुत ज़्यादा घरों को नुक्सान हुआ है मगर यह सिर्फ हमल कॉलेनी की बात आपको बता रहा हूं क्योंकि हमल कॉलेनी एक गरीब बस्ती है और हमल लोग रहते और रोजी मज़ोरी करने वाले गरीब लोग रहते तो गरीब अगरीब दोस्तों एक बहुत बड़ी खबर आपको बता रहा हूं किनवट के हमबाल कॉलेनी में बहुत ज़्यादा तूफान आने के वज़े से अचानक तूफान आने के वज़े से कई लोगों के बहुत से घर उड़ चुके है और कई लोगों के टीना और कंपाउन वाल पूआन के टीन बहुत से उड़ चुके हैं बहुत से लोग बहुत ज़्यादा परिशान है और आचानक तूफान आने के वज़े से वारिश और तूफान एकसात होने के वज़े से कई लोगों को बहुत सब्सक्राण हुआ है अभी के समाचार में बस इतना ही